नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हमने 500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो सीरीज चलाई है उसके आज सेट थ्री को हम कवर करेंगे। तथा ये जो 500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज है यह NTPC का एग्जाम होने वाला है उसके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद Group D, उसके अलावा Delhi police constable 2020 की जो परीक्षा होने वाली है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एसएससी के एग्जाम और ssc chsl के जो एग्जाम्स होते हैं उनके लिए भी यह जो सीरीज है 500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस सीरीज में हम जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं उन सभी को हम कवर करवाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सेट थ्री में देख लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्रश्नों को हमने आज सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग है जो रक्त से नाइट्रोजन यौगिकों को बाहर करता है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो रक्त से, रक्त से नाइट्रोजन यौगिकों को बाहर करने का जो कार्य है वह करता है किडनी। तो इसे आप याद रखिए, किडनी को हम हिंदी में गुर्दा कहते हैं। तो इसका जो मेन कार्य होता है वह रक्त से योग नाइट्रोजन यौगिकों को बाहर करना। तो आप इसे याद रखिएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किडनी। तो राइट आंसर इसका किडनी है। तथा जो किडनी होती है ये रक्त को फिल्टर करने का काम भी करती है, रक्त को फिल्टर करने का काम भी करती है किडनी हमारी। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, खोपड़ी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो खोपड़ी के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो खोपड़ी के अध्ययन को कहा जाता है क्रेनियोलॉजी। क्या कहते हैं? तो क्रेनियोलॉजी कहते हैं हम खोपड़ी के अध्ययन को। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तथा यहाँ पे जो एंथोलॉजी यहाँ पे होगा, एंथोलॉजी, तो एंथोलॉजी किसे कहते हैं हम? तो फूलों के अध्ययन को हम कहते हैं एंथोलॉजी। आप ध्यान दीजिएगा, फूलों के अध्ययन को हम एंथोलॉजी के नाम से जानते हैं। और जो आपका ऑथिलॉजी है तो इसको हम क्या कहते हैं? तो ऑथिलॉजी यानी कि जोड़ों, यानी कि जॉइंट जो हमारे शरीर में होते हैं, हमारे शरीर में जो जोड़ होते हैं उनके अध्ययन को हम एंथोलॉजी के नाम से जानते हैं, मतलब ऑथिलॉजी के नाम से जानते हैं। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सी नस का कार्य होता है फेफड़ों से हृदय तक शुद्ध रक्त को पहुंचाना? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो उस नस को हम कहते हैं पल्मोनरी वेन, यानी कि पल्मोनरी जो नस होती है इसका कार्य होता है फेफड़े से हृदय तक साफ रक्त को पहुंचाना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पल्मोनरी वेन, यानी कि पल्मोनरी नस, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। चौथा प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, सूखा रोग जिसको हम कहते हैं रिकेट्स, निम्न में से किस विटामिन की कमी से होता है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो यह जो रोग होता है रिकेट्स, यह विटामिन डी की कमी से होता है। तो राइट आंसर आपको मिलेगा ऑप्शन डी, यानी कि विटामिन डी की कमी से जो है रिकेट्स नामक बीमारी होती है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। और वहीं विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो स्कर्वी जो रोग होता है वह विटामिन सी की कमी से होता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, इसे आप ध्यान दीजिएगा। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस होता है। क्या होता है? नाइट ब्लाइंडनेस नामक जो बीमारी होती है यह विटामिन ए की कमी से होती है। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा।
अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, जो गणतंत्र दिवस हमने 2019 में मनाया था उस पर आपको बताना है कि भारतीय रेलवे की झांकी का मुख्य विषय क्या था 2019 के गणतंत्र दिवस के मौके पर। तो 2019 में गणतंत्र दिवस की परेड परेड जो हुई थी उसमें भारतीय रेलवे की झांकी का विषय था मोहन से महात्मा, यानी ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सही है। 2019 की गणतंत्र दिवस की परेड पर भारतीय रेलवे की झांकी का मुख्य विषय रखा गया था मोहन से महात्मा, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला हवाई अड्डा बना है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो भारत का पहला सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला हवाई अड्डा कौन सा बना है? तो कोचिन हवाई अड्डा जो कि केरल में है, यह भारत का पहला सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला हवाई अड्डा बना है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, कोचिन हवाई हवाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है यह भारत का पहला सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला हवाई अड्डा बन गया है। वहीं अगर हम दूसरे ऑप्शन की बात करें कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, तो यह काफ़ी न्यूज में चल रहा था क्योंकि यह उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश का यह हवाई अड्डा है तथा यह इसको अब अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा दे दिया गया है। तो इसी कारण से यह न्यूज में था कुशीनगर हवाई अड्डा, क्योंकि इसको अब अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बना दिया गया है। इसके पहले देवी अहिल्याबाई हवाई अड्डे को भी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बना दिया गया था। यह आपको हवाई अड्डा मिलेगा इंदौर में, जो देवी अहिल्याबाई हवाई अड्डा ये आपको मिलेगा इंदौर में तथा इसको भी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बना दिया गया था। सातवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा राज्य भारत का पहला जैविक खेती वाला राज्य बना है? तो भारत का पहला पूर्ण रूप से जैविक खेती वाला राज्य कौन है? तो सिक्किम इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिक्किम भारत का पूर्ण रूप से जैविक खेती वाला राज्य पहला था और पहला राज्य था ओपन डिफिकेशन फ्री, यानी कि खुले में शौच मुक्त होने वाला राज्य भी सिक्किम ही था। तो दोनों जानकारी आपके दिमाग में होनी चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से किस देश ने डिजिटल मुद्रा जिसका नाम अरब है उसको लॉन्च किया है? तो अरब नाम से डिजिटल मुद्रा को लॉन्च करने वाला देश है वह इसका नाम है आपका क्या हो जाएगा, संयुक्त अरब अमीरात। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, संयुक्त अरब अमीरात इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात में ही इस बार का जो आईपीएल है वह खेला जाएगा। आईपीएल 2020 जो है यह इस बार संयुक्त अरब अमीरात में खेला जाएगा। इसकी राजधानी आपको मिलेगी अबू धाबी। क्या है? अबू धाबी जो है संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष रहा है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न, क्योंकि इस वर्ष इसकी डेढ़ सौवीं वर्षगांठ मनाई गई इसकी स्थापना की। तो 2019 इसका राइट आंसर हो जाएगा। रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी जो है उसका अंतर्राष्ट्रीय वर्ष था, क्योंकि 2019 में रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी जो उसकी उसकी डेढ़ सौवीं वर्षगांठ मनाई गई है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा आवर्त सारणी की जो खोज है यह किसके द्वारा की गई थी? तो दमित्री मेंडलीव थे, इनका नाम था। इनका नाम क्या था? तो इनका नाम था दमित्री मेंडेलीव। मेंडेलीव क्या नाम था? दमित्री मेंडेलीव। इनके द्वारा जो है अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में आवर्त सारणी की खोज की गई थी तथा इसी कारण से जो है अब 2019 में जाके इसकी स्थापना का डेढ़ सौ वर्ष पूरा हो चुका है। इसी कारण से यह जो आवर्त सारणी है यह न्यूज में चली आ रही है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। दसवां प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसे एबेल पुरस्कार 2019 दिया गया था? एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, ये जो एबेल पुरस्कार है इसको गणित का नोबेल कहा जाता है। किसका? तो इसको गणित का नोबेल कहा जाता है एबेल पुरस्कार को। आप, आप तो आपको बताना है कि 2019 का जो एबेल पुरस्कार था यह किसको दिया गया था? तो एक महिला थी जिनका नाम था करेन उहलेनबेक, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। करेन उहलेनबेक को 2019 का एबेल पुरस्कार दिया गया था, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। वहीं अगर हम 2020 के एबेल पुरस्कार की बात करें तो यह जो 2020 का एबेल पुरस्कार है दो लोगों को दिया गया है। एक तो है हिलेल फुरस्टेनबर्ग और एक है ग्रेगरी मार्गुलिस। तो ये दो लोग हैं जिनको 2020 का संयुक्त रूप से एबेल पुरस्कार दिया गया है। वहीं 2019 का जो एबेल पुरस्कार था सिर्फ एक लोग को दिया गया था, इनका नाम था करेन उहलेनबेक। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है 201 दिवसीय मैच खेलने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन है? तो 201 दिवसीय मैच खेलने वाली पहली महिला क्रिकेटर बनी है मिताली राज, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, मिताली राज। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में एकल आपातकालीन नंबर लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो हिमाचल प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश एकल आपातकालीन नंबर लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, तो राइट आंसर आपको मिलेगा ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस देश ने सियामी मछली को अपना राष्ट्रीय जलीय जानवर घोषित किया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा थाईलैंड की जो गवर्नमेंट है उसने सियामी मछली को अपना राष्ट्रीय जलीय जानवर घोषित कर दिया, तो इसका राइट आंसर आपको मिलेगा थाईलैंड, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, विटीकल्चर का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो इसमें से जो दिए गए चारों ऑप्शंस हैं ये गलत हैं, क्योंकि विटीकल्चर का जो संबंध है वह अंगूर की खेती और कटाई से होता है। किससे? अंगूर की खेती और कटाई से संबंधित होती है प्रक्रिया विटीकल्चर की, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अंगूर की खेती। अगला प्रश्न हमारा है, म्यांमार जो देश है यह अपना स्वतंत्रता दिवस कब मनाता है? तो म्यांमार अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है प्रत्येक 4 जनवरी को, यानी ऑप्शन जो इसका है हमारा ए बिल्कुल सही है, 4 जनवरी। तथा यह जो म्यांमार था यह 1948 में ब्रिटेन से आज़ाद हुआ था। किस देश से? तो ब्रिटेन से आज़ाद हुआ था म्यांमार 1948 में। आपको बताना है कि जो विश्व ब्रेल दिवस है यह कब मनाया जाता है?
तो हर साल जो विश्व ब्रेल दिवस है यह चार जनवरी को मनाया जाता है, जिसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार जनवरी, यानी कि चार जनवरी के दिन प्रतिवर्ष जो है विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, इसी दिन जो है लुई ब्रेल का जन्म हुआ था। इसी दिन क्या हुआ था? लुई ब्रेल का जन्म हुआ था, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, किसी भी उच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हमारे देश का कोई भी हाई कोर्ट मान लीजिए, किसी भी हाई कोर्ट की जो पहली महिला न्यायाधीश है बनी थी वह कौन बनी थी? तो इनका नाम था अन्ना चांडी, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अन्ना चांडी जो है यह हमारे देश के किसी भी उच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश बनी थी, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। वहीं अगर हम फातिमा बीबी की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट की, यानी कि हमारे देश का जो सुप्रीम कोर्ट है, हमारे देश का जो सर्वोच्च न्यायालय है, उसकी जो है न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला यह थी, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला थी यह फातिमा बीबी। और मीरा कुमार का संबंध किससे है? तो ये पहली महिला लोकसभा स्पीकर बनी थी। क्या बनी थी? तो पहली महिला लोकसभा स्पीकर बनने का जो है गौरव मीरा कुमार को प्राप्त है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, स्टैचू ऑफ यूनिटी का निर्माण निम्न में से किस राज्य में किया गया है? तो गुजरात में एक जिला है केवड़िया जिला। क्या नाम है जिले का? एक गुजरात में एक नाम है केवड़िया जिला। यहीं पे स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया गया है नर्मदा नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? तो नर्मदा नदी के किनारे। तथा यह जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है यह सरदार पटेल की प्रतिमा है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, सरदार, सरदार पटेल की प्रतिमा है यह स्टैचू ऑफ यूनिटी। इसको गुजरात के केवड़िया जिले के नर्मदा नदी के किनारे बनाया गया है। अगला प्रश्न हमारा है, चेक जो होता है उसकी वैधता, उसकी वैलिडिटी कितनी स-, कितने समय तक होती है? तो चेक की जो वैधता होती है कितने समय तक होती है? तो तीन महीने, यानी कि नब्बे दिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बीसवां प्रश्न हमारा है, जब हमारा संविधान बना था, मूल संविधान, तो उसमें कुल कितनी अनुसूचियां थीं? तो जब हमारा मूल संविधान बना तो उसमें कुल आठ अनुसूचियां थी, परंतु अब कितनी अनुसूचियां टोटल? टोटल बारह अनुसूचियां। तो दोनों आपको पता होना चाहिए। जब हमारा मूल संविधान बना था तो उसमें हमारी आठ अनुसूचियां थी और वर्तमान में यानी कि प्रेजेंट में टोटल बारह अनुसूचियां हमारे भारतीय संविधान में मौजूद हैं। अगला प्रश्न हमारा है, आईएनएस विक्रमादित्य को भारत ने किस देश से खरीदा है? आईएनएस विक्रमादित्य और एस फोर हंड्रेड जो मिसाइल की डील हुई है ये दोनों हमने रूस से किया हुआ है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, रूस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, इंदिरा गांधी के द्वारा निम्न में से किस वर्ष नेशनल इमरजेंसी यानी कि राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था?
तो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है। सबसे पहले आप आर्टिकल जान लीजिए इसका। आर्टिकल तीन सौ बावन के अंतर्गत जो है नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है तथा वर्ष 1975 के समय हमारे देश की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, इन्हीं के द्वारा नेशनल इमरजेंसी लगाई गई थी 1975 में। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा कह रहा है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा मुगल साम्राज्य की स्थापना की गई थी? तो मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? बाबर ने 1526 ईस्वी में। अगला प्रश्न हमारा है, गोल्डमैन पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो जो गोल्डमैन पुरस्कार है यह पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वातावरण, यानी कि ऑप्शन ए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, महात्मा बुद्ध को मतलब महात्मा बुद्ध के द्वारा दिया गया जो प्रथम उपदेश है, इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था उत्तर प्रदेश के सारनाथ में। कहा? तो उत्तर प्रदेश का मतलब उत्तर प्रदेश में एक वाराणसी जिला है, वाराणसी में ही एक जगह है आपको मिलेगी सारनाथ। तो सारनाथ में ही जो है महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था। तो आपको बताना है कि इनके द्वारा जो प्रथम उपदेश दिया गया था उसको किस नाम से जाना जाता है। तो महात्मा बुद्ध के द्वारा जो प्रथम उपदेश दिया गया था उसको कहते हैं हम धर्म चक्र परिवर्तन, यानी ऑप्शन जो इसका ए बिल्कुल सही है, धर्म चक्र प्रवर्तन, यानी ऑप्शन ए। तथा इन्होंने अपना जो प्रथम उपदेश था वाराणसी के सारनाथ में दिया था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, निम्न में से किसके दरबारी कवि अमूर अमीर खुसरो थे? तो अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? तो अलाउद्दीन खिलजी का, यानी ऑप्शन इसका ए बिल्कुल सही है, अलाउद्दीन खिलजी का। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की कुल साक्षरता दर कितनी है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जो कुल साक्षरता दर थी वह थी चौहत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत, यानी ऑप्शन इसका जो यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है तो यहाँ पे हो जाएगा आपका चौहत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत कुल भारत की साक्षरता दर थी 2011 की जनगणना के अनुसार। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, लेबनान की राजधानी निम्नलिखित में से क्या है? तो लेबनान हाल ही में चर्चा में था क्योंकि इसकी राजधानी जो है बेरूत, यहीं पे काफ़ी बहुत बड़ा जो विस्फोट हो गया था, इसी कारण से यह न्यूज में चला आ रहा था। तो लेबनान की राजधानी है बेरूत तथा बेरूत में ही हाल ही में एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ था। इसके बाद अबू धाबी किसकी राजधानी है? तो अबू धाबी आपको राजधानी मिलेगी संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई की। अंकारा किसकी राजधानी है? तो अंकारा है आपको मिलेगी राजधानी टर्की की, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा, टर्की की राजधानी अंकारा है। और साइप्रस, साइप्रस की राजधानी को हम कहते हैं क्या? तो निकोसिया। तो ये आपको राजधानी पता होनी चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, कंप्यूटर में प्रोग्राम्स को क्या कहा जाता है?
तो कंप्यूटर के प्रोग्राम्स को हम क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर के जो प्रोग्राम्स होते हैं उनको हम कहते हैं सॉफ्टवेयर, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही, कंप्यूटर के प्रोग्राम को सॉफ्टवेयर कहा जाता है। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, किसे कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी कहा जाता है? तो कंप्यूटर की जो मुख्य मेमोरी होती है उसको हम कहते हैं रैम, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी को हम रैम कहते हैं। रैम का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सेट थ्री को कवर कर लिया है, जल्दी मिलेंगे हम सेट फोर में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.